हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाली हूँ एकदम हेल्दी टेस्टी एकदम ब्रेकफास्ट की recipe, जिसे आप बिना किसी टेंशन के एकदम भरपेट खाने वाले हैं, क्योंकि एकदम हेल्दी आपका ये नाश्ता बनके तैयार होने वाला है। आज मैं आप सभी के साथ में जो recipe शेयर कर रही हूँ वो हम बनाने वाले हैं मक्के के आटे की वेजिटेबल रोटी, या फिर आप इसे पराठा कहें। एकदम कम घी में ही आपका ये पराठा जो है बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी में आपके साथ में ये recipe शेयर करती हूँ, जिससे कि आप भी इसे बना के इसके मज़े उठा सके। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बड़े बाउल में बारीक कटा हुआ प्याज ले लेंगे। तो एक मीडियम साइज़ के बारीक कटे प्याज को हमने यहाँ पे ले लिया है। दो तीन टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक छोटा चम्मच ले लेंगे हम जीरा, दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दो मीडियम साइज़ के आलू को बॉयल किया हुआ आलू को हमने यहाँ पे ग्रेट करके लिया है। आधा कप के करीब हमने यहाँ पे लिया है ग्रेट किया हुआ पत्ता गोभी, दो कप हम लेंगे makke k aata और आधा कप इसमें हम डाल देंगे गेहूँ का आटा यानी अपना आटा, और इसमें डाल देंगे हम एक छोटा चम्मच नमक यानी कि स्वाद के अनुसार, एक से दो चम्मच डाल देंगे हम ऑयल। अब इसमें डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ मेथी का पत्ता। तो मेथी के पत्ते को पहले पानी से अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर ले, फिर इसे यहाँ पे बारीक कट करके डाल दे। अब इन्हें यहाँ पे इसे हमें अच्छे से कर लेना है मिक्स सभी चीज़ों को, क्योंकि हमने यहाँ पे आलू पत्ता गोभी डाला है ना, तो उसकी वजह से यहाँ पे हल्की से इस आटे में बाइंडिंग आ जाएगी। फिर उसके बाद हमें जितना ज़रूरत होगा उस अनुसार हम पानी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसका हमें थोड़ा सख्त ही आटा लगा के तैयार करना होगा। तो पहले यहाँ पे अच्छे से इसे मसल मसल के अच्छे से मिक्स कर ले, जिससे कि आलू में भी मॉइस्चर होगा तो उससे भी आटे में हल्की बाइंडिंग आ जाएंगी। फिर उसके बाद जितना ज़रूरत पड़ेगा उस अनुसार इसे थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और इसका हमें इसे थोड़ा सख्त ही आटा गूँथ लेना है। तो बस ये हमारा आटा जो है गूँथ के तैयार हो गया है। बस इसे थोड़ा सा ऐसे मसल लें, यानी कि एक बार ये सब इकट्ठा हो जाए। तो ये देखिए, तो ये हमारा जो डो लग के तैयार हो गया है। तो अब इसे थोड़ा सा पोर्शन ले लेंगे और इसे इसे गोल ऐसे इसका पेड़ा बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे इससे पहले हम दो तीन बना लेंगे, फिर उसके बाद में इसकी हम रोटियाँ बनाएंगे। तो इस तरह से ये देखिए, हमने यहाँ पे इसे गोल दो तीन इसे पेड़ा बना लिया है। एक पेड़े को लिया, चकले पे हम डाल देंगे makke k aata, जिससे कि हम इसे रोटी की तरह अच्छे से बेल लें। तो इस तरह से पहले हम यहाँ पे हाथ से इसे चकले को फैला देंगे, जितना हो सके ना इसे हाथ से फैला दें। फिर उसके बाद इसे बेलन से हम इसे बेल लेंगे। तो यहाँ पे इसे सूखा मक्के का आटा लगा लिए नीचे ऊपर दोनों साइड से। अब इसे हम हल्के हाथ से इसे बेलन से रोल करके तैयार कर लेंगे। तो बस इस तरह से इसे हल्के हल्के से किनारे से थोड़े फटेंगे। यदि आप चाहें ना तो इसे ऐसे ही सेक सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे एकदम परफेक्ट शेप देने के लिए यहाँ पे इसे मैं इसे कट कर लूँगी। तो पहले इसे एकदम हमें बहुत पतला नहीं बेलना है, तो बस इसे हमें थोड़ा मोटा ही बेल के तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, जो हमारा एक पराठा है बनने के लिए तैयार हो गया है बेल के। तो अब इसे नहीं मैं यहाँ पे इसे कट कर लूँगी।
तो इस तरह से किसी भी शार्प एजेस के ऐसे कटोरी या फिर ऐसे टिफ़िन के ढक्कन को लेके आप ऐसे ऐसे प्रेस कर दें और किनारे जो एक्स्ट्रा है ना उसे हटा दें। और ये देखिए तुम गोल हमारी एकदम परफेक्ट ही बन के तैयार हो जाएगी। किनारे में हल्का से ऐसे हम ऐसे प्रेस कर देंगे, जैसे कि थोड़ी बहुत मेथी के पत्ते निकले होंगे ना अच्छे से चिपक जाएँगे। तो ये देखिए एक पराठा हमारा बन के तैयार हो गया है। तो बस सेम इसी तरह से हमें दूसरे पराठे को भी बनाना है, यानी कि बेल के तैयार करना है। तो यहाँ पे फिर से हमने एक चकले को लिया और चकले पे पहले थोड़ा सा सूखा हमने यहाँ पे आटा डाल दिया मक्के का, फिर उसके बाद में हाथ से थोड़ा सा चकले को रख के फैला दिया, फिर उसके बाद में ऊपर से भी थोड़ा सा हमने यहाँ पे मक्के का आटा डाला और इस तरह से हल्के हाथ से ही हम इसे रोल कर लेंगे। तो बस इस तरह से थोड़ा बड़ा बेलने के बाद में इसे हम ऐसे कट कर लेंगे। ऐसे इसे किनारे जो है ना ऐसे अच्छे से तुम गोल परफेक्ट आएँगे, इसलिए मैं यहाँ पे इसे कट कर ले रही हूँ। आप चाहे तो इसे ऐसे ही उठा के सेक सकते हैं। तो बस ये जो किनारे थोड़े पत्ते ऐसे अनइवन है, इसको ऐसे हम प्रेस कर देंगे तो इसे अच्छे से चिपक जाएँगे। तो ये लीजिए इस तरह से हमने यहाँ पे पराठे को बेल के तैयार कर लिया है। तो अब चलिए इसे सेक लेते हैं। तो इसे सेकने के लिए हमने तवा को गर्म होने के लिए रख दिया था, इस पर हमने डाल दिया है। तो पराठे को एक साइड से सिक जाने पे इसको दूसरे साइड में पलट लेंगे। इसके ऊपर से थोड़ा सा हम घी लगा देंगे। आप चाहे तो इसे ऑयल के साथ में भी सेक सकते हैं या फिर इसे बिना घी ऑयल के भी सेक सकते हैं। ऐसे तवे पे दोनों साइड से अलट पलट के इसे प्रेस करके आप भी इसे सेक सकते हैं रोटी की तरह। तो एक साइड से घी लगाने के बाद में दूसरे साइड में ऐसे हल्के से सिक जाने के बाद में इसे हमने यहाँ पे पलट लिया है और दूसरे साइड में भी ऐसे हम घी लगा देंगे। तो बस दोनों साइड से इसे अलट पलट के हमें अच्छे से ब्राउन ऐसे चिट्टी आने तक इसे हमें सेक लेना है, जिससे कि जो हमारे पराठे हैं एकदम परफेक्ट सिक के तैयार हो जाए। तो ये एक पराठा हमने यहाँ पे सेक के तैयार कर लिया है। सेम प्रोसेस से हम यहाँ पे दूसरे पराठे को भी तवे पे डाल दिया है। एक साइड से हल्का सा सिक जाने के बाद में इसे हमने यहाँ पे पलट लिया है और दूसरे साइड में यहाँ पे हमने इसे घी लगा दिया है। बस दूसरे साइड से भी हल्का सा सिक जाए तब इसे पलट के दूसरे साइड में भी हम घी लगा देंगे और यहाँ पे दोनों साइड से अलट पलट के हम यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हम पराठे को अच्छे से सेक के तैयार कर लेंगे, जिससे कि पराठा जो है ना परफेक्ट एकदम सेक के तैयार हो जाए। तो बस इससे भी हम दोनों साइड से अलट पलट के ब्राउन चिट्टी आने तक यानी कि परफेक्ट इसे सेकने तक इसे हम सेक लेंगे। तो एकदम सिंपल तरीके से दोस्तों बहुत ही टेस्टी आपका ये पराठा जो है बन के तैयार होता है। तो एक बार आप इस तरह से ये मेथी मक्की के आटे के पराठे को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आप इसमें ना कोई भी vegetables और ऐड कर सकते हैं या फिर कम कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पे सारे पराठे को सेक के तैयार कर लिया है। तो ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा ये मक्के का ये पराठा बन के तैयार हुआ है। तो मैंने तो यहाँ पे इसे दही के साथ में सर्व किया। आप अपनी किसी मनपसंद चटनी अचार के साथ में भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए बनाना एकदम परफेक्ट। दोस्तों बिना किसी देरी आप भी एक बार इस तरह से मक्के मेथी के पराठे को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। यदि आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में दिए गए बगल में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाली से नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों आप इसे बनाइए, इसके मज़े उठाइए। जल्दी मिलते हैं कैसे ही नई रेसिपी के साथ।